नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और अपने इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, तो 10 से लेकर 16 दिसंबर 2022 के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है उनको अपन एनालाइज कर लेंगे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और मैं आपको बता दूं कि आ चुका है खाली स्लाइड, मतलब आ गए हैं कौन, एक साहित्यकार। तो ध्यान रखना एक कोड, रमेश जी जो है ना, ये क्या है, छत्तीसगढ़ के रत्न है। रमेश जी क्या है, छत्तीसगढ़ के रत्न। अब चलो भाई, रमेश से साहित्यकार कौन है, रमेश नैयर। और रत्न से याद रखना छत्तीसगढ़ के पंच रत्न और दूसरा छत्तीसगढ़ के नवरत्न। समझ में आया? तो रमेश, रमेश नैयर साहित्यकार, रत्न छत्तीसगढ़ के पंचरत्न और छत्तीसगढ़ के नवरत्न। अब इसके बाद क्या करते हैं, तो अपन आ जाते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चंस पे। पहला क्वेश्चन क्या है, तो नीति आयोग द्वारा जारी स्वास्थ्य और पोषण की जो डेल्टा रैंकिंग है उसमें किस आकांक्षी जिले को फर्स्ट प्राइज मिला है? तो आपका आंसर ध्यान होगा क्या था, सुकमा। अगला क्वेश्चन क्या है, जी ट्वेंटी का जो चौथा वित्त कार्य समूह है उसकी बैठक सितंबर 2023 में कहां आयोजित की जाएगी? इसको अपन डिस्कस किए थे, ये है छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्या है, global achievers doctor Bhimrao Ambedkar award 2022 से छत्तीसगढ़ के किस व्यक्ति को सम्मानित किया गया है? तो श्री दौलत राम कश्यप को किया गया है सम्मानित। और भानु प्रतापपुर विधानसभा उपचुनाव 2022 में विजय प्रत्याशी कौन? तो श्रीमती सावित्री मंडावी जी, जो कि है कांग्रेस की प्रत्याशी, ये जीती है भानु प्रतापपुर से। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं इस वीक के सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज पर, जिनको हमें क्या करना है, कवर करना है। तो सबसे पहले क्या है, त्रिस्तरीय पंचायत उपनिर्वाचन के लिए कार्यक्रम घोषित। ठीक है भाई, अब एक तो होता है निर्वाचन चुनाव और एक होता है उपचुनाव या उपनिर्वाचन। तो ध्यान रखना, किसी भी प्रकार से या तो पद में आ जाए रिक्ति। अब रिक्ति कैसे आ सकती है, तो या तो व्यक्ति क्या करे, हटा दिया जाए, या व्यक्ति क्या करे, खुद से त्यागपत्र दे दे। समझ में आया? जीते हुए प्रत्याशी की क्या हो जाए, मृत्यु हो जाए। तो इन सभी कंडीशंस में क्या आ जाती है, रिक्ति आ जाती है। क्लियर है? कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि चुनाव नहीं हो पाते, या मान लीजिए कोई ऐसा ग्राम है जिस ग्राम में चुनाव किसी कारण से क्या रह गया, लंबित रह गया, किसका, सरपंच का।
या मान लीजिए ऐसा कोई वार्ड है जहां से पंच का चुनाव लंबित रह गया, कोई ऐसा जनपद या जिला पंचायत का वार्ड है जहां से सदस्य का चुनाव लंबित हो गया, तो ऐसी रिक्तियों को भरने के लिए क्या किया जाता है, उपनिर्वाचन किया जाता है। ठीक है भाई। अब अभी जो उपनिर्वाचन होगा अपने त्रिस्तरीय पंचायत में, उसमें पदों की संख्या कितनी है, तो 735, 735 पद है। किसके लिए? उपनिर्वाचन के लिए, जिसमें से एक पद जो है वो जिला पंचायत के सदस्य का है, 10 पद जनपद पंचायत के सदस्य के हैं, 127 सरपंच हैं और 597, पाँच सौ संतानवे क्या है, पंच है। तो पहला फैक्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो क्या है कि आपको ध्यान रखना कि 735 इतने पदों के लिए उपनिर्वाचन होगा। क्लियर है भाई? नामांकन भरने की तारीख क्या है, मतलब नॉमिनेशन कब फाइल किया जा सकता है, तो 16 दिसंबर 2022, 16 दिसंबर 2022 डेट है जब क्या किया जा सकता है, तो नामांकन को फाइल किया जा सकता है, नॉमिनेशन फाइल हो सकता है। ठीक बात है। मतगणना कब होगी और मतदान कब होगा, तो 9 जनवरी 2023। तो ध्यान रखना 16 दिसंबर 2022 नामांकन भरने की क्या है तारीख है। जब आपको ये वीडियो मिलेगा तो तारीख पार हो चुकी होगी। ठीक है। और मतदान मतगणना कब होने वाली है, तो नाइन्थ ऑफ जनवरी 2023 को होने वाली है। ठीक बात है। अब ये जो निर्वाचन है ना, इससे एक क्वेश्चन बनता है मतपत्रों के रंग का, जो बार-बार आपसे पूछा जा सकता है। तो अभी तक जो चल रहा है उस ट्रेंड को मैं आपको बता देता हूं। तो ट्रेंड क्या है कि अगर जिला पंचायत है तो उसके सदस्य का मतपत्र क्या हो, जो कलर है उसका क्या होने वाला है, तो वो होने वाला है गुलाबी। अगर जनपद की बात करूं तो सदस्य के जो पद है उसके निर्वाचन के लिए जो मतपत्र इस्तेमाल होता है उसका कलर क्या होता है, पीला। सरपंच के लिए नीला और पंच के लिए सफेद। समझ में आया? तो जिला गुलाबी, जनपद पीला, सरपंच नीला और पंच सफेद, ये रंग आपको ध्यान में रखना है। अब जो पंचायती राज में चुनाव होते हैं हमारे यहाँ, आपको ध्यान रखना है उसका आधार क्या होता है, गैरदलीय, मतलब दल के आधार पर चुनाव नहीं होता, फलाना पार्टी ढेकाना पार्टी नहीं, गैरदलीय आधार पर होता है। ठीक है भाई। नेक्स्ट आपको क्या ध्यान रखना है, छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा क्या किया गया है। अच्छा, आपको पता होगा पंचायती राज और नगरीय निकायों में राज्य निर्वाचन आयोग जो है वो चुनाव कराती है ना, स्टेट इलेक्शन कमीशन ना।
राज्य निर्वाचन आयोग कराती है। तो पंचायती राज में भी, नगरीय निकायों में भी। तो छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा क्या किया गया, त्रिस्तरीय पंचायत उपनिर्वाचन 2022 के लिए पंचायत निर्वाचन नियम 1995 के नियम 28 के अनुसार समयबद्ध कार्यक्रम जो है उसको जारी कर दिया गया है। अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो क्या-क्या पूछा जा सकता है, तो पूछा जा सकता है कि ये जो उपनिर्वाचन हुआ है उसमें मतदान मतगणना की तारीख क्या थी, तो 9 जनवरी 2023। अगला पूछा जा सकता है कितने पदों पर, तो 735। अगला क्वेश्चन जो आ सकता है वो है मतपत्रों के रंग का, बैलेट पेपर के कलर का। क्लियर है ये? ठीक है भाई। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं। तो नगर पालिका उपनिर्वाचन के लिए भी क्या किया गया है, कार्यक्रम घोषित किया गया है। ठीक है भाई। अब इसमें पदों की संख्या कितनी है, तो 15 वार्ड पार्षद, तो 15 वार्ड पार्षदों के लिए उपचुनाव होंगे, जो कितने जिलों में होंगे, 12 जिलों के 14 नगरीय निकायों में। तो 12 जिलों के 14 नगरीय निकायों में 15 वार्ड पार्षदों के लिए क्या किया जाएगा, उपनिर्वाचन। मतदान की तारीख क्या है यहाँ पर, 9 जनवरी 2023 है। मतगणना कब होगी, तो 12 जनवरी 2023 को मतगणना होगी। समझे कि नहीं समझे? यहाँ पर दोनों क्या हो रहा था, मतदान मतगणना 9 जनवरी। यहाँ पर आप देखो मतदान 9 है लेकिन मतगणना क्या है, 12 जनवरी। अब नगरीय व्यवस्था में जो चुनाव होते हैं ना, तो आपको ध्यान रखना है ये दलीय आधार पर होते हैं। वहां पर क्या था, गैर दलीय, पार्टी वाला नहीं था। यहां पर दलीय आधार पर है, मतलब पार्टी वाला होगा, बीजेपी का, कांग्रेस का, ऐसे। नामांकन की तारीख यहां पर क्या, यहां पर भी क्या रखी गई है, तो 16 दिसंबर 2022। अब राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा क्या किया गया है, छत्तीसगढ़ राज्य नगर पालिक निगम अधिनियम 1996 की धारा 20(2) क और छत्तीसगढ़ राज्य नगर पालिका अधिनियम 1961 की धारा 36(2) क एवं छत्तीसगढ़ नगर पालिका निर्वाचन नियम 1994 के नियम 21 के अनुसार उपनिर्वाचन के लिए समयबद्ध कार्यक्रम जो है वो जारी किया गया है। क्लियर है? ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको याद नहीं रखेंगे तो भी चलेगा। इंपॉर्टेंट क्या है, तो यहां पर आपको पूछ सकता है भैया कितने पदों के लिए उपनिर्वाचन, कितने जिलों में, कितने निकायों में। समझ गए कि नहीं? ये तीन फैक्ट। उसके बाद मतदान की तारीख क्या थी और मतगणना की तारीख। तो इतने क्वेश्चंस को प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग क्या कर सकते हैं, रेडी कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, एक्सटेंडेड प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान। अब ये जो प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान है ना, पीएमएसएमए, इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, तो हर माह की 9 तारीख को जितनी गर्भवती महिलाएं हैं उनमें यह सुनिश्चित किया जाता है कि उनको गुणवत्तापूर्वक प्रसव पूर्व देखभाल जो है, एंटीनेटल केयर है, उसे दिया जा सके। अब इसी को एक्सटेंड करके क्या किया गया, एक्सटेंडेड प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, और इसके तहत अब ये जो एंटीनेटल केयर है ये 9 तारीख के अलावा हर माह की 24 तारीख को भी दिया जाता है। समझ में आया कि नहीं आया? तो प्रसव पूर्व गुणवत्ता पूर्वक देखभाल जो है वो पहले 9 तारीख को सुनिश्चित किया गया था हर माह की। अब एक्सटेंडेड जो योजना है उसके अंतर्गत 9 के अलावा हर महीने की 24 तारीख को भी किया जाता है। ठीक है भाई। अब हुआ क्या, दिल्ली में national maternal health workshop, national maternal health workshop जो है इसका आयोजन हुआ कहां पर, नई दिल्ली में। और हुआ ये कि ये जो एक्सटेंडेड प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान है उसके लागू करने के लिए छत्तीसगढ़ को हमारे देश में सेकंड प्लेस मिला या दूसरा स्थान मिला। तो ये जो चालू वित्तीय वर्ष है इसमें अप्रैल से लेके नवंबर तक हमारे यहाँ एक लाख अड़तालीस हजार आठ सौ इक्यावन गर्भवती महिलाओं को एंटीनेटल केयर दी जा चुकी है। समझ में आया कि नहीं आया? तो अप्रैल से नवंबर माह इसी साल 2022 कितने गर्भवती महिलाओं को एंटीनेटल केयर दी जा चुकी है, तो एक लाख अड़तालीस हजार आठ सौ इक्यावन। ठीक है भाई, छत्तीसगढ़ को सम्मान मिला, तो सम्मानकर्ता कौन थे? तो डॉक्टर भारती प्रवीण पवार, केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री। क्लियर है? ठीक बात। अब देखो इस न्यूज़ का यूज, तो सबसे पहले तो प्री में पूछ सकता है कि नेशनल मैटरनल हेल्थ वर्कशॉप कहाँ हुआ, तो नई दिल्ली। अगला पूछेगा कि एक्सटेंडेड प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान को लागू करने में छत्तीसगढ़ को देश में कौन सा स्थान मिला है, तो क्या लगाएंगे, दूसरा स्थान मिला है करके। ठीक है, सम्मानकर्ता पूछ सकते हैं, तो डॉक्टर भारती प्रवीण पवार, ये ध्यान में रखना है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ध्यान रखना है, आपको पूछ सकता है प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान ये क्या है, तो पेपर नंबर फाइव में इकोनॉमी वाला जो सेक्शन है वहाँ थर्टी वर्ड्स का क्वेश्चन पूछ देगा इसमें से। समझ में आया? इसके अलावा ये डेटा अच्छा है, छत्तीसगढ़ को अच्छा अवार्ड मिला है, इसमें अच्छा रैंक मिला है, तो अगर हेल्थ से संबंधित कोई ऐसे आ जाए ना तो भी आप क्या कर सकते हैं, इस फैक्ट को यूज कर सकते हैं। चलिए अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट न्यूज़ पर। तो क्या है छत्तीसगढ़ गौरव दिवस? तो 17 दिसंबर 2022, मतलब जिस दिन मैं इस वीडियो को कर रहा हूं रिकॉर्ड, उस दिन क्या हुआ है, तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में छत्तीसगढ़ सरकार के चार वर्ष हो गए पूरे।
और इसी के उपलक्ष्य में मनाया जा रहा है क्या? छत्तीसगढ़ गौरव दिवस। अब इस दिन क्या-क्या किया जाएगा? तो मुख्यमंत्री क्या करेंगे? तो जनता के नाम संदेश देंगे। इसके अलावा राज्य के गौठान हैं, धान खरीदी केंद्र है, तेंदू पत्ता संग्रहण केंद्र है, सरकारी समितियां हैं, यहाँ पर कुछ कार्यक्रम आयोजित होंगे। और इन कार्यक्रमों में क्या किया जाएगा? तो छत्तीसगढ़ सरकार के विगत चार वर्षों में क्या-क्या उपलब्धियां हासिल की हैं, क्या-क्या निर्णय लिए हैं, कौन-कौन सी जन कल्याणकारी योजनाएं लागू की हैं, इन सभी की विस्तृत रूप से जानकारी दी जाएगी। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कहें तो आप याद रखेंगे छत्तीसगढ़ गौरव दिवस कब मनाया गया, ये आपको एमसीक्यू में सीधा-सीधा पूछ सकता है, 17 दिसंबर 2022, और उसके पीछे का कारण क्या था। तो इन दो फैक्ट से यहां पर एक एमसीक्यू जो है वो बन सकता है। चलिए अब आ जाते हैं आज के लास्ट न्यूज पर। क्या है? गांधी ग्राम तमोरा महासमुंद। आपको तमोरा जंगल सत्याग्रह याद आ रहा होगा, ठीक है। तमोरा जंगल सत्याग्रह जो है इसमें बालिका दयावती बहुत फेमस हुई थी, क्योंकि इन्होंने क्या किया था, एसडीओ फॉरेस्ट एमपी दुबे जो है उनको थप्पड़ मार दिया था। तो गांधी ग्राम तमोरा महासमुंद में स्कूल का नामकरण रघुवर सिंह दीवान और उन्हीं बालिका दयावती के नाम से रखा जाएगा। क्लियर है? चलिए तो इस वीडियो को अपन एंड कर देते हैं फटाफट क्वेश्चन से। तो क्या-क्या क्वेश्चंस हैं? एक्सटेंडेड प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान को लागू करने में छत्तीसगढ़ ने देश में कौन सा स्थान हासिल किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। अगला क्वेश्चन है 17 दिसंबर 2022 को छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ गौरव दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जा रहा है? फिर से ऑप्शंस आपके सामने हैं। उसके बाद क्या है, छत्तीसगढ़ में त्रिस्तरीय पंचायत और नगर पालिका उपनिर्वाचन के तहत मतदान कब किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो आप लोग ज़रूर से कमेंट करके जो सही आंसर्स है मुझे बताइएगा, और मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.